Kya tum kam kar rahe ho को आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करना सीखेंगे इस सेंटेंस को। तो सबसे पहले हम इसकी इंग्लिश जान लेते हैं, उसके बाद हम जानेंगे कि इस तरह के वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का क्या नियम है। तो क्या तुम काम कर रहे हो, इसकी इंग्लिश होगी आर यू वर्किंग. तुम को इंग्लिश में यू कहते हैं और काम करना को इंग्लिश में वर्क कहते हैं। तो क्या तुम काम कर रहे हो, आर यू वर्किंग. देखिए जिस वाक्य के अंत में रहे हो रहता हो, ये वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का सेंटेंस होता है। तो इसमें क्या से शुरू होने वाला इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, यानी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। ऐसे वाक्य को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है, सबसे पहले इज एम आर, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब के साथ आई एन जी। तो सबसे पहले आर रहेगा, यू के साथ हमेशा आर रहता है, उसके बाद सब्जेक्ट है यू, उसके बाद वर्ब है वर्क, वर्क के साथ I N G working. Are you working. दोस्तों आपको इस चैनल पर इसी तरह की छोटे-छोटे वीडियो मिलती रहेगी, जिससे कि आप थोड़े-थोड़े समय में ही अपने इंग्लिश इंप्रूव कर सकेंगे।